Adl Pharmacy YouTube channel. Students, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं D Pharma second year के फार्माकोलॉजी सब्जेक्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप D Pharma second year के स्टूडेंट्स हो एंड अगर आपको D Pharma second year का फार्माकोलॉजी का एग्जाम देना है तो देखिए ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये जो आप पीडीएफ देख रहे हैं, इस पीडीएफ में आपके पूरे सिलेबस को कवर किया गया है। साथ ही आपको बता दूं कि एक ऐसा पीडीएफ है जिसमें से आपका हर साल इसमें एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। साथ ही आपको बता दूं कि इसमें आपके टोटल आपके जो भी आपके टॉपिक है, इसमें पूरे टॉपिक आपके कवर कर लिए गए हैं एंड इसमें जो भी आपका दिया गया है वो भी आपका बिल्कुल शॉर्ट में दिया गया है एंड ऐसा शॉर्ट है जिसमें कि आपको एग्जामिनर कॉपी चेक करते समय उसे ये नहीं पता चलेगा कि शॉर्ट में लिखा हुआ है, क्योंकि आपका दोस्तों शॉर्ट में ही आपका पूरा आंसर आपका इसमें आपको देने वाले हैं। साथ ही गाइज आपको बता दूं कि D Pharma second year के बेस्ट स्टूडेंट्स जिनके पास अभी तक कोई से भी सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल नहीं हैं, वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं एंड हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, क्योंकि अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ेंगे आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको D Pharma second year के सभी सब्जेक्ट के नोट्स आपको वहां पर मिलने वाले हैं। Guys D Pharma second year का फार्माकोलॉजी का सब्जेक्ट जिसमें कि आपको यूनिट वाइज आपके चैप्टर वाइज आपके इसमें जो भी आपके टॉपिक कवर किए गए हैं, जिसमें आपका general pharmacology, drug acting on CNS यानी कि drug acting central nervous system के जो भी आपके ड्रग एक्शन करती हैं, local anaesthetics, chemotherapy, drug acting on GIT, histamine and antihistamine, radiovascular drug, drug acting on blood and blood forming organs, drug acting on kidney, drug used in rheumatic disorder and gout, hormones and hormones antagonist, drug acting on ANS. Guys देखिए आपका ऐसे टॉपिक हैं जिसमें कि आपको एग्जाम में हर साल आपके क्वेश्चंस आते हैं एंड इस पीडीएफ से ही आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो गाइस देखिए सबसे पहले बात करते हैं D Pharma second year का जो भी आपकी फर्स्ट यूनिट है जनरल फार्माकोलॉजी। देखिए जनरल फार्माकोलॉजी के आपका पूरे सब्जेक्ट को इसमें पूरी अच्छी तरह से कवर कर लिया गया है, बहुत ही अच्छी तरह से इसमें डिफाइन किया गया है। तो देखिए गाइस आप देख रहे होंगे कितनी अच्छी तरह से इसमें डिफाइन किया गया है जनरल फार्माकोलॉजी को एंड इसमें आपके जो भी आपके पेरेंटल रूट वगैरह आते हैं एंड जो भी आपके टाइप ऑफ इंजेक्शन आते हैं एंड देखिए दोस्तों जो भी आपके इसमें जो भी रूट आते हैं ड्रग्स के, जैसे कि ओरल रूट हुआ हमारा, टॉपिकल रूट हुआ एंड जो भी आपके रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के वो इसमें आपके अच्छी तरह से डिफाइन किया गया है यूनिट फर्स्ट में, जो भी आपका ये टॉपिक है D Pharma second year का। चलिए drug acting on central nervous system, देखिए यूनिट सेकंड में आपकी जो भी drug acting on central nervous system आता है, सेडेटिव एंड हिप्नोटिक ड्रग आती है, इसमें अच्छी तरह से डिफाइन किया गया है। चलिए इसी तरह से नीचे आते हैं। नीचे आने पर आपको एक न्यू आपकी यूनिट आने वाली है जिसमें कि आपको बहुत ही अच्छी तरह से इसमें भी डिफाइन किया गया है। चलिए नीचे आने पर आपकी थर्ड यूनिट है लोकल एनास्थेटिक्स। लोकल एनास्थेटिक्स में जो भी आपकी ड्रग्स वगैरह आती हैं उसमें भी आपको डिफाइन किया गया है। नंबर फोर पर आती है केमोथेरेग्राफी।
केमोथेरेग्राफी में भी बहुत ही अच्छी तरह से डिफाइन किया गया है। इसमें टोटल आपके जो भी टॉपिक है इसमें पूरी अच्छी तरह से कवर किया गया है। चलिए नेक्स्ट आते हैं आपकी जो भी नेक्स्ट यूनिट आपकी होने वाली है डिप्लोमा सेकेंड ईयर की फार्माकोलॉजी की। तो देखिए इसी तरह से आपकी नेक्स्ट यूनिट आती है जो कि आपकी नेक्स्ट यूनिट होने वाली है एंटी न्यूप्लास्टिक, जैसे कि एंटी कैंसर ड्रग्स भी बोला जाता है या फिर एंटी ट्यूमर ड्रग भी इसमें आपकी आती हैं। चलिए अभी आपके आपको बता दूं कि जो भी आपकी एंटी कैंसर ड्रग है जैसे कि एंटी न्यूप्लास्टिक एजेंट हैं वो आपको अच्छी तरह से याद करके जाना है, क्योंकि हर साल आपके एग्जाम में एंटी न्यूप्लास्टिक के बारे में पूछा जाता है। तो आपको बता दूं कि आपका पूरा पीडीएफ यानी कि पूरा का पूरा पीडीएफ इंपॉर्टेंट होने वाला है फार्माकोलॉजी के आपको एग्जाम के लिए। Drug acting on blood and blood forming organs, ये भी आपके इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो ये आपका पूरा पीडीएफ आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब देखिए गाइज आपको बता दूं कि आपको पीडीएफ कैसे लेना है। तो देखिए आपको बिल्कुल आसान तरीका बता दूं कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है एंड वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है कि आपके अगले पेपर होने वाले हैं उससे रिलेटेड आपके पूरे आपके नोट्स D Pharma second year के आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाले हैं। तो गाइस देरी न करते हुए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप टेलीग्राम चैनल से आप हमारे ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर आपको पूरी न्यूज़ आपको D Pharma second year के टोटल सब्जेक्ट के आपको मिलने वाली है। तो guys D Pharma second year का फार्माकोलॉजी का पेपर आपका भी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि आपके टेलीग्राम चैनल पर आपको पूरी तरह से मिल जाएगा। तो गाइस अगर आप D Pharma second year के स्टूडेंट्स हो एंड वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को हमारी लाइक कर देना एंड हमारे इस यूट्यूब चैनल Adl Pharmacy को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू वीडियो के साथ।